मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर। यह चैनल आपका है, आपके लिए है और आप ही इसका मूल कारण है। इसे आप देख पा रहे हैं यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, ये आपसे निवेदन कि ये चैनल आपका है, आपके लिए है, आप ही इसका मूल कारण है, तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और यथासंभव जितना संभव हो सके इसे शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत बड़ा काम करेगा। आपका एक शेयर इस ज्ञान को बढ़ाएगा आगे और ज्योतिष का प्रचार और प्रसार तो करेगा ही करेगा, साथ ब साथ के अंदर आपका एक शेयर जो है वो किसी ऐसे व्यक्ति तक पहुंचेगा जिसको इस ज्ञान की परम आवश्यकता है। इसलिए पुण्य ज़रूर कमाएं, शेयर ज़रूर करें, अपने साथ साथ दूसरे के जीवन को भी सुलभ बनाएं और शेयर ज़रूर करें। यूट्यूब पर शेयर कर सकते हैं आप, फेसबुक पर शेयर कर सकते हैं, आईजीटीवी पर शेयर कर सकते हैं। और अब हम आज एक विशेष सेगमेंट के अंतर्गत आपके सामने फिर से प्रस्तुत हुए हैं। सेगमेंट है समस्या और समाधान, यानी कि कारण और निवारण, है ना, कारण और निवारण। और आज हमारा जो सब्जेक्ट है वो है सिरदर्द का कारण और निवारण। इस दुनिया की सबसे आम बीमारी सिरदर्द। अभी आपने सोचा है सिरदर्द होता क्यों है आखिर? लोग सोचते नहीं है, हो जाता है एक कहीं से भी गोली ले आई खा ली, है ना, यही होता है? नहीं होता है। <clears throat> सिरदर्द के बहुत सारे कारण होते हैं, है ना, और साइंटिफिक रीजंस के अलावा, मेडिकल रीजंस के अलावा, क्लिनिकल और मेडिकल एस्ट्रोलॉजी ये कहती है कि सिरदर्द का ज्योतिषीय कारण भी होता है, जिसके कारण से सिरदर्द होते हैं। दोनों पे चर्चा करेंगे, साइंस पे भी चर्चा करेंगे और निवारण भी बताएंगे। तो आज का हमारा जो कारण और निवारण सेगमेंट का जो हमारा विशेष विषय वो है क्या है सिरदर्द का कारण और क्या है इसका ज्योतिषीय निवारण। देखिए, ज्योतिष शास्त्र किसी भी प्रकार के रोग के कारण की उत्पत्ति को बताने में सक्षम है, है ना, और इसे एक अलग ही विंग से देखा जाता है जिसे हम कहते हैं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी, चिकित्सा ज्योतिष। इसे कुछ लोग क्लिनिकल एस्ट्रोलॉजी भी कहते हैं। सिरदर्द सबसे आम बीमारी और आज के समय में तो आम समस्या ही है। भाग दौड़ भरी जिंदगी है और आज हर दूसरा इंसान इस समस्या से जूझ रहा है। और मैं आपको बताऊं, महीने में शायद ही कोई ऐसा दिन जाए, महीने में एक दिन तो ऐसा होता ही है कि व्यक्ति सिरदर्द से पीड़ित हो जाता है, क्योंकि लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है। इससे निजात पाने के लिए लोग दवाइयाँ भी खाते हैं, सेवन करते हैं, अंधाधुंध दवाइयाँ चल रही हैं, लेकिन कई बार दवा लेने के बाद भी इस रोग से आराम नहीं मिल पाता।
ज्योतिष शास्त्र की अगर माने तो सिरदर्द का नाता हमारे ग्रह नक्षत्रों से होता है और एटलीस्ट क्लिनिकल एस्ट्रोलॉजी और मेडिकल एस्ट्रोलॉजी तो यही कहती है। ज्योतिष शास्त्र इस बारे में पूरी की पूरी जानकारी देता है, इसलिए कुछ विशेष उपायों को करके यहाँ पर हम ठीक भी हो सकते हैं सिर दर्द से, चाहे वो किसी भी प्रकार का सिर दर्द हो, चाहे वो migraine हो, बैक हेड वाला पेन हो, बहुत सारे तरीके हैं, एटलीस्ट पांच तरीके के तो हेडेक्स होते ही होते हैं। ज्योतिष शास्त्र में रोगों का विचार जो है वो भावों से किया जाता है और दृष्टि से भी किया जाता है, लेकिन सबसे पहला इंपॉर्टेंस जो दिया जाता है वो भाव को दिया जाता है। उसके बाद दृष्टि से, ग्रहों की दृष्टि से जो उस भाव को रिप्रेजेंट करते हैं। संपूर्ण शरीर का विचार लग्न से किया जाता है, पूरे शरीर का, ये फेस का, और ये समझ लीजिए ये लग्न ही है, ये जो हमारी खोपड़ी है, हमारा हेड है, ये लग्न ही है। और इसको तीन भाव, त्रिक भाव जो लग्न को घेरे हुए हैं, छठा, आठवां, बारहवां, इन भावों से रोग के विचार को देखा जाता है और प्रत्यक्ष इसका संबंध भी है। अपने भाव से आठवां भाव आयु का भाव होता है और आयु भाव से सातवां भाव मृत्यु का भाव होता है, है ना। तो पहले से सातवां भाव, पहला भाव अगर जन्म का है तो सातवां भाव मृत्यु का हुआ, वो भी इन्वॉल्व हुआ। आठवां भाव अगर आयु है तो दूसरा भाव प्रबल मार्केश हुआ, वो भी इन्वॉल्व है। तो इसमें छह भाव इन्वॉल्व हैं। पहला भाव लग्न, दूसरा भाव प्रबल मार्केश, छठा भाव रोगेश, सातवां भाव मार्केश, आठवां भाव आयुष। छह भाव इन्वॉल्व हैं इसके अंदर। दूसरे और सप्तम मैंने आपको बताया। पहले भाव शरीर और स्वास्थ्य का विचार करना चाहिए। व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक क्षमता का विचार इसी भाव से किया जाता है। छठा भाव यानी रिपु भाव, इससे शत्रु भाव भी कहते हैं, और रोग शरीर के प्रबलतम शत्रु होते हैं, इसलिए इस भाव से मुख्य रूप से रोगों का विचार करना आवश्यक होता है। अष्टम भाव आयु या मृत्यु का भाव होता है। आयु और मृत्यु एक दूसरे के पूरक होते हैं, और क्योंकि जब आयु पूरी हो जाती है तभी मृत्यु होती है, और मृत्यु तभी होती है जब आयु पूरी हो जाती है, है ना। तो इसलिए दूसरा भाव, आठवां भाव और सातवां भाव ये भी इन्वॉल्व हैं। तो और इसके अलावा कुंडली का बारहवां भाव जो भाव ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन, भाव ऑफ मेडिसिन, भाव ऑफ ट्रीटमेंट कहलाता है, इस भाव से भी रोगों का विचार किया जाता है। ठीक है, तो जब तक जिंदा हैं तब तक समस्याएं तो हैं, है ना। अब सिरदर्द का सामान्य कारण क्या है? सामान्य कारण देखिए, हर चीज़ के पीछे एक कारण है।
देखिए, सिरदर्द के कुछ सामान्य कारण हैं। सबसे पहला, आज का जो परिवेश है उस पर ज़्यादा तनाव लेने से सिरदर्द होता है। दूसरा कारण है, सिरदर्द की समस्या अधिक देर धूप में रहने से होती है, तो इसलिए ऐसे लोगों को भी होता है जो मेहनतकश होते हैं, मजदूर होते हैं। कोई ऐसा रोग है जैसे हार्ट डिजीज़ है, उसके कारण भी सिरदर्द होता है। चौथी चीज़, हाई ब्लड प्रेशर के कारण सिरदर्द होता है। पांचवी चीज़, पेट में गैस होने के कारण जब डायफ्राम ऊपर उठ जाता है तब प्रेशर बनने के कारण सिरदर्द होता है। आँखों की समस्या के कारण सिरदर्द होता है। अब जैसे डायबिटीज़ के कुछ लोग हैं, उनको आँखों की समस्या होती है, तो हम जैसे लोगों को सिरदर्द बहुत रहता है, क्योंकि हम ज़्यादा स्ट्रेन डालते हैं, हमें ज़्यादा स्ट्रेन डालना पड़ता है चीज़ों को देखने के लिए, समझने के लिए। और कुछ ऐसे लोग भी हैं मेरे जैसे जो लगभग 16 से 18 घंटे कंप्यूटर के सामने बैठकर काम करते हैं। अचानक वातानुकूलित से सामान्य वातावरण में आ जाना, यानी कि आप एयर कंडीशनर में बैठे हुए हों और उसके बाद में वापस से बाहर गर्मी में आ जाएं, गर्मी से एकदम में एसी में चले जाएं, वाइसे वर्सा, तो सिरदर्द होता है। किसी समस्या को अधिक सोचने के कारण सिरदर्द होता है। तत्कालिक क्रोध आने पर, बहुत ज़्यादा गुस्सा आने पर सिरदर्द होता है। कंप्यूटर पर अधिक देर तक काम करने, टीवी देखने, कम लाइट में पढ़ने आदि चीज़ों से भी सिरदर्द होता है। अब दोस्तों, हम एक बात और जानेंगे, बहुत खास तरीके से जानेंगे। देखिए, सिरदर्द का ज्योतिषीय कारण क्या है? अभी तक तो हमने सिर्फ रीजनिंग पता कर ली, लेकिन अब हम खास बात करेंगे सिरदर्द का ज्योतिषीय कारण क्या है। देखिए, ज्योतिष के अनुसार जन्म कुंडली में पहला भाव लग्न मस्तिष्क यानी सिर का प्रतिनिधित्व करता है, जो मैंने आपको बताया लग्नेश। इसके पीड़ित होने पर, किसी भी अशुभ ग्रह की दृष्टि होने पर, या जैसे शनि के इस पर बैठ जाने पर, या बृहस्पति के बैठ जाने पर, या केंद्रम दोष बनने चंद्रमा बना रहा हो, तो सिरदर्द का कारण होता है। दूसरी बात, किसी का भी सूर्य अगर पीड़ित है, कमजोर है, तो भी सिर संबंधित, क्योंकि नैसर्गिक भाव सूर्य का पहला ही है, तो संबंधित रोग होने के आसार रहते हैं। सूर्य पहले, दूसरे या बारहवें घर में कमजोर स्थिति में अगर हो, या मंगल बहुत ज़्यादा पीड़ित हो जाए, क्योंकि मंगल काल पुरुष की पहली राशि है मेष, और वहाँ का लॉर्डशिप भी है, कारक भी है, पहले भाव के दो कारक होते हैं, सूर्य और मंगल दोनों, तो अधक पारी यानी कि आधा दर्द migraine से पीड़ित होता है व्यक्ति अगर मंगल पीड़ित हो जाए तो। सूर्य ग्रह से चंद्रमा का संबंध migraine यानी कि आधी सीसी देता है। कैसे? जिनका योग भी, जिनका जन्म भी अमावस्या या के आसपास हुआ है, उनको migraine की समस्या बहुत ज़्यादा रहती है। या वो लोग जो कृष्ण पक्ष में दिन के समय पैदा हुए हैं, या वो लोग जो शुक्ल पक्ष में रात के समय पैदा हुए हैं और चंद्रमा के क्षय होने के समय पैदा हुए हैं तो उनको बहुत ज़्यादा सिरदर्द की समस्या रहती है। निर्बल मंगल ग्रह होने से सिरदर्द अधिक परेशान करता है और इसी के कारण से तनाव रहता है। राहु, मंगल और शनि तीनों एक ही राशि में स्थित हों तो सिरदर्द होता है। सूर्य के दशा में शुक्र के अंतर्दशा आ जाए जनरली वे में तो सिरदर्द होता है। बुध की दशा में मंगल के अंतर्दशा आने पर सिरदर्द होता है। शनि लग्नेश होकर लग्न में बैठ जाए या बृहस्पति लग्नेश होकर के लग्न में बैठ जाए तो सिरदर्द की समस्या रहती है और सिर में चोट की भी संभावना बन जाती है ऐसे में। लग्न में राहु हो, पाप ग्रह हो और युति कर रहे हो, स्पेशली मंगल और राहु, तो सिरदर्द की समस्या रहती है। और ऐसे में सबसे खास हो गया है आजकल ब्लड प्रेशर, जिसकी वजह से मंगल खराब होने की वजह से सिरदर्द होता है। क्योंकि जिस किसी का भी मंगल खराब है उसको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, हार्ट की नहीं, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है। अब इसका निवारण क्या है, सबसे पहले ये जानेंगे, है ना, और जिसके वजह से आप जुड़ रहे हैं। देखिए, सबसे पहली बात, सूर्य को ठीक करने के लिए नमक का प्रयोग बहुत कम कर दें और रविवार के दिन एटलीस्ट नमक ना खाएं, सिर्फ संडे संडे। आप गुड़ वाला दलिया खा सकते हैं, आप कुछ और खा सकते हैं। नमक का प्रयोग संडे संडे बंद कर दीजिए। और वैसे भी ये समझ लीजिए कि जो आप नमक खा रहे हैं उसका एक चौथाई कर दीजिए, अगर सिर दर्द से परेशानी है तो उससे काफ़ी हद तक सुधार आएगा। दूसरी बात, रोज़ सूर्य नमस्कार कीजिए और गायत्री मंत्र का जाप कीजिए, इससे सूर्य आपका करेक्ट हो जाएगा। चांदी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है हमको, और सफ़ेद कपड़े भी बिल्कुल नहीं पहनने हैं, यहाँ तक कि अंडरगारमेंट्स भी सफ़ेद नहीं पहनने हैं। हर मंगलवार और शनिवार एक नियम बांध लीजिए, एक नारियल पानी वाला जिस पे चोटी हो वो अपने सर से क्लॉकवाइज सात बार वार करके उसको जल में बहा देना है, जल प्रवाह कर देना है। और आखिरी चीज़ देखिए, ये विशेष उपाय है, तांबे के लोटे में पानी भरकर उसमें अपनी छाया देखें और उस पानी को रविवार के दिन बेल का जो पेड़ होता है, बिल्व पत्र का या बेलफल का जो पेड़ होता है, उसकी जड़ में डाल दें। आश्वस्त कर रहा हूं, किसी भी तरीके का आपको सरदर्द होगा ना, निश्चित शीघ्र अति शीघ्र उसका निवारण हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए विषय को लेकर, जहां हम करेंगे आपकी जिज्ञासा को शांत, लाएंगे आपके लिए कुछ नया ऐसा जो कॉमन नहीं है, हटके है। और जाने से पहले आपको सभी से यही निवेदन करूंगा कि ये चैनल आपका है, आपके लिए है, Kamal Nandlal आपका है, Kamal Nandlal आपके लिए है। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। आप इसे यूट्यूब पर, कम्युनिटी पेज पर, फेसबुक आपके पेज प्रोफाइल या आपके ग्रुप में या आईजीटीवी पर आप इसे शेयर कर सकते हैं, शेयर चैट में शेयर कर सकते हैं, एमएस टकाटक पे कर सकते हैं, जोश पे कर सकते हैं। बहुत सारी एप्लीकेशन है जहाँ पे आप इसे शेयर कर सकते हैं। और इसे लोगों तक पहुंचाएं, बस इतना ही आपसे निवेदन। और हम बहुत जल्दी जो है आपके लिए दैनिक राशिफल लेके आएंगे ठीक शाम को पाँच बजे, एक दिन पहले का राशिफल, जहां हम आपको ये बताएंगे कि एक दिन पहले कि आपके साथ में क्या होने जा रहा है। तो आपके राशिफल के लिए तैयार रहिएगा और बहुत ही जल्द हम राशिफल के साथ आपसे फिर मुलाकात करेंगे। और ये राशिफल सबसे पहला आप देख पाएंगे ग्यारह तारीख से, तो बारह तारीख का राशिफल होगा, आप ग्यारह तारीख की शाम को पाँच बजे से देख पाएंगे। इजाज़त दीजिए सब इस उम्मीद के साथ कि हम सभी का आने वाला कल जो है, हमारा जो आने वाला कल है वो आज से कुछ बेहतर हो, सुखद हो, सुंदर हो। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।